नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे 1118 यानी एल सी ग्यारह अठारह आई सी के बारे में, जिसके ऊपर अठारह तैतीस नंबर मेंशन किया होता है। मीन्स ये ड्यूल चैनल के लिए यूज में ली जाती है और ये एक जो आईसी है रेगुलेटर आईसी है। मीन्स जो हमारे रेगुलेटर अठहत्तर जीरो पाँच है, अठहत्तर बारह है, तो वो सिंगल आउटपुट के लिए यानी एक इनपुट और एक आउटपुट के लिए यूज में ली जाती है। लेकिन जो हमारे एसएमडी डिवाइसेस होते हैं, जो चिप डिवाइसेस होते हैं, उसके अंदर जो रेगुलेटर आईसी है डबल चैनल के अंदर यूज की जाती है। मीन्स एक आईसी के द्वारा डबल यानी दो रेगुलेटर वोल्ट निकाले जाती हैं, तो उसके लिए यूज की जाती है एल सी ग्यारह अठारह, एक बी जो बी एल जो मॉडल आता है ग्यारह अठारह और एक आता है एल सी ग्यारह अठारह मॉडल जो कि अठारह तैतीस नंबर के ऊपर ये आईसी होती है। तो ग्यारह अठारह तैतीस का मीन्स होता है ये 1.8 वोल्ट और 3.3 वोल्ट, दो तरह के ये रेगुलेटर वोल्ट पास आउट करने के लिए बनाई गई है। तो आज इस आईसी के बारे में करेंगे, इसकी वर्किंग, टेस्टिंग और पिन डिटेल किस तरह है। तो जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया वो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर करें। अगर आपके पास भी कोई टॉपिक है जिसके बारे में डिस्कस करना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, लेकिन उस उस आईसी का नाम, उस आईसी की टोटल पिन और अपना नाम लिख के आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, तो उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाई जाएगी। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है एक रेगुलेटर आईसी जो कि डबल चैनल के लिए यूज में ली जाती है और ये आठ पिन के अंदर आती है। तो एल सी अठारह ग्यारह अठारह आई सी के बारे में करेंगे, इसकी वर्किंग, पिन डिटेल और टेस्टिंग। तो फिजिकल जो आईसी होती है जो आपको मार्केट के अंदर अवेलेबल होगी या सर्किट के अंदर लगी होगी, तो वो आईसी इस तरह होगी, बिल्कुल सेम ही आईसी है, इसी तरह से आपको वो सर्किट के अंदर मिलेगी, जिसके ऊपर ग्यारह अठारह नंबर मेंशन होगा और नीचे अठारह तैतीस मेंशन किया जाएगा। तो इसके, इस आईसी के बारे में बात करते हैं आज। तो ये टोटल आठ पिन की आईसी होती है, जिस साइड ये डॉट लगा तो वो पिन नंबर एक, फिर दो, तीन, चार, चार के बिल्कुल ऑपोजिट पिन होती है पाँच, छः, सात और आठ पिन। तो ये आठ पिन की आईसी है। तो सबसे पहले इस आईसी की पिन डिटेल, तो ये आपके सामने पिन डिटेल है इस आईसी की। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं ग्यारह अठारह आईसी का नंबर मेंशन किया गया है। ये पिन नंबर जो एक है इसकी वो है जीएनडी और पिन नंबर दो है वो वोल्ट इनपुट की, यानी वन चैनल के लिए। पहले चैनल के लिए ग्राउंड यानी नेगेटिव सप्लाई और पॉजिटिव सप्लाई जो दी जाएगी पिन नंबर एक और दो पर, वो पहले चैनल के लिए होगी। जो इसका फर्स्ट चैनल है वो पिन नंबर सात और पिन नंबर आठ है, इससे वोल्ट आउट होंगे। जो पिन नंबर एक और दो पे देंगे हम जो भी वोल्ट, उसका रेगुलेटर जो वोल्ट होगा वो पिन नंबर आठ और सात से पास आउट हो गया।
और उसके बाद पिन नंबर तीन जो इसकी जीएनडी है, पिन नंबर चार इसकी वोल्ट इनपुट की है सेकंड चैनल के लिए, यानी जो पिन नंबर तीन और पिन नंबर दो के ऊपर जो वोल्ट देंगे वो पिन नंबर पाँच और पिन नंबर छह से पास आउट होंगे। तो इसके ये कौन से वोल्ट पास आउट करेगी, तो जो पिन नंबर सात और आठ है वहाँ उसके ऊपर जाएँगे 1.8 वोल्ट पास आउट होंगे। पिन नंबर पाँच और छः पे 3.3 वोल्ट पास आउट होंगे, क्योंकि ये हमारा नंबर है इसी का ग्यारह अठारह और इसका नंबर है अठारह तैतीस। तो ये है वन अठारह तैतीस का मीन 1.8 वोल्ट और 3.3 वोल्ट, ये दो तरह के रेगुलर वोल्ट पास आउट करेगी। तो ये आपके सामने इसकी पिन डिटेल है, आप देख सकते हैं, इसको नोट कर सकते हैं। तो अब बात करेंगे इसके कुछ फीचर्स, ये किस तरह काम करती है, किस मॉडल के अंदर आती है, किस किस डिवाइस के अंदर इसको लगा सकते हैं हम। तो सबसे पहले ये ड्यूल चैनल आउटपुट आईसी होती है, जो कि अलग-अलग दोनों पिनों के ऊपर, यानी दोनों रेगुलेटर, ये अलग-अलग रेगुलेटर निकालने के लिए काम में ली जाती है, नंबर एक। नंबर दो, जो मैक्सिमम आउटपुट करंट इसका है एक चैनल का, तो वो वन एम्पेयर के करीब है, ठीक है, एक चैनल वन एम्पेयर के करीब करीब है, जो कि ये आउटपुट के रूप में हमें प्राप्त होगा। और जो इसकी range of the operating input volt, यानी जो इसको इनपुट वोल्ट दिए जाएँगे उसकी रेंज कितनी है, वो आपको पाँच वोल्ट से लेकर पंद्रह वोल्ट तक आप इसे इनपुट सप्लाई दे सकते हैं डीसी। कितनी? पाँच वोल्ट से लेकर पंद्रह वोल्ट आप दे सकते हैं इसको इनपुट के रूप में। वैसे तो बेसिकली इसको पाँच से बारह वोल्ट दिए जाते हैं, लेकिन आप पंद्रह वोल्ट तक दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद है इसका स्टैंड बाय जो करंट रेशो होता है वो दो मिली एम्पेयर के करीब होता है, जो आउटपुट के लिए यूज में आता है स्टैंड बाय। और उसके बाद इसके अंदर मेन है पॉइंट टेम्परेचर कैपेसिटी जो है इसकी, ये है 20 वोल्ट तक, 20 वोल्ट से लेकर 85 वोल्ट तक ये आईसी काम करती रहेगी। अगर इसे अबव हो जाते हैं तो आईसी ये शट डाउन हो जाएगी या बर्न हो जाएगी। और इसके अंदर फीचर है इसके, जो इसको, इसको किस सर्किट के अंदर लगाया जाता है, ये है power management of computer motherboard, यानी जो हमारा मदरबोर्ड होता है, कोई भी पीसीबी है, यानी जो एसएमडी कंपोनेंट के साथ यूज की जाती है कोई भी पीसीबी, तो जहाँ लॉजिक कार्ड है जो हमारा, उसके अंदर ये जो आईसी है प्रयोग की जाती है। और ग्राफिक कार्ड के अंदर भी इसी आईसी का प्रयोग किया जाता है वोल्ट रेगुलेटर के लिए। एलसीडी मॉनिटर, एलईडी टीवी के अंदर भी आप प्रयोग कर सकते हैं, डीवीडी प्लेयर के अंदर भी कर सकते हैं, एडीएसएल यानी जो हमारा इंटरनेट मॉड्यूल मॉड अपने मॉडम होता है उसके अंदर भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। और जो रेगुलेटर सिस्टम है या स्विचिंग सप्लाई सिस्टम है उसके अंदर भी इसका प्रयोग हम कर सकते हैं एज ए रेगुलेटर वोल्ट के लिए।
तो अब बात करेंगे इस आईसी का कुछ इंटरनल हिस्सा, यानी इसको किस, इसके अंदर कौन कौन से सेक्शन बनाएँगे इंटरनल तौर पे जो आईसी को सेफ्टी प्रदान करते हैं और सर्किट को शट डाउन करने के लिए या ओवरहीट होने के साथ या शॉर्ट सर्किट होने के बाद ये कौन कौन से इंटरनल सर्किट है जो उसको सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं, यानी इसको सेफ्टी देते हैं। तो बेसिकली ये तीन पिन के आधार पे काम करता है, इनपुट वोल्ट, आउटपुट वोल्ट और जीएनडी वोल्ट या एडजस्टेबल वोल्ट बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो इसके अंदर एक तो है नेटवर्क, रजिस्टर नेटवर्क सेक्शन बना हुआ है, यानी नेटवर्क सिस्टम बना हुआ है जो कि रजिस्टर का एक नेटवर्क बना के इसके अंदर लगाया गया ताकि वोल्ट को कंट्रोल किया जा सके। उसके बाद है startup and basic circuit system भी इसके अंदर बना हुआ है नॉर्मल सिस्टम को स्टार्ट करने के लिए। और उसके बाद थर्मल प्रोटेक्शन सिस्टम है, करंट लिमिट सिस्टम है, ड्राइवर सर्किट सिस्टम है, पावर ट्रांजिस्टर सिस्टम है और करंट डिटेक्टर सिस्टम है। यानी करंट को भी डिटेक्ट करेगा, टेम्परेचर को भी ये डिटेक्ट करेगा, करंट लिमिट को भी कितने ये जो हमारा वन एम्पेयर तक का लास्ट आउटपुट होता है करंट के लिए, तो वो भी ये आसानी से आउटपुट देगा हमें। और ड्राइवर सर्किट भी बनाया गया ताकि इसको ड्राइव करा सके आउटपुट के लिए, और पावर ट्रांजिस्टर सिस्टम भी लगाया गया ताकि वोल्ट को रेगुलेट करके आउटपुट के रूप में दिया जा सके। तो ये इंटरनल फीचर है इस आईसी के। अब बात करेंगे कुछ जो इस आईसी को किस तरह यूज में लिया गया। तो मैंने ये पहले भी आपको बता दिया है कि इसका ये एक पेयर है, ये पूरा पूरा मीन्स ये एक चैनल है और ये सेकंड चैनल है। ये दो चैनल के अंदर काम करती है। पिन नंबर एक और दो इसकी इनपुट पिन है, पिन नंबर आठ और सात आउटपुट पिन है। यहाँ पे अगर मैं पाँच वोल्ट भी अलग वोल्ट दे सकता हूँ और सेकंड चैनल के ऊपर मैं बारह वोल्ट भी दे सकता हूँ। दोनों अलग अलग वोल्ट दे के यहाँ पे मैं अलग अलग वोल्ट आउटपुट ले सकता हूँ। 1.8 वोल्ट और 3.3 वोल्ट, ये रेगुलेटर हमारा फिक्स रहेंगे यहाँ पे वोल्ट, ठीक है जी, यहाँ पे वोल्ट फिक्स रहेंगे। इनपुट के रूप में मैं कम और ज़्यादा वोल्ट कर सकता हूँ। आउटपुट हमारा 1.8 और 3.3 दो तरह का रेगुलेटर वोल्ट पास आउट होगा। तो इस सर्किट, इस आईसी को क्यों यूज किया जाता है, इसका बेसिकली कारण ये होता है कि कई सप्लाई जो हमारे पास है पाँच वोल्ट के अंदर होती है या बारह वोल्ट के अंदर, या दोनों सेम आप वोल्ट लगा सकते हो। मान के चलो यहाँ पे बारह है तो यहाँ पे भी मैं बारह वोल्ट कर देता हूँ, ये लो यहाँ पे जी बारह वोल्ट। अब मैंने इसको इनपुट सप्लाई बारह वोल्ट दे दिया है, लेकिन आउटपुट के रूप में मुझे कुछ वोल्ट चाहिए 1.8 के लिए और कुछ वोल्ट चाहिए 1.3 के लिए। तो आप इसी आईसी का प्रयोग करेंगे। इस एक आईसी के द्वारा दो आप वोल्ट पास आउट करवा सकते हैं, 1.8 वोल्ट और 3.3 वोल्ट, जो कि एक एम्पेयर के अंदर होंगे। तो ये थी हमारी आईसी एलसी ग्यारह अठारह, जो कि अठारह तैतीस नंबर के अंदर आती है, मीन्स अठारह तैतीस, वन पॉइंट एट वोल्ट और तीन पॉइंट तीन वोल्ट।
तो ये था इस आईसी का वर्किंग टेस्टिंग, सॉरी टेस्टिंग के बारे में बात करेंगे। इसको चेक करने का मेथड क्या होगा, बिल्कुल सिंपल सा इसका मेथड है चेक करने का। अगर ये आईसी आईसी आपकी सर्किट के अंदर लगी हुई है, अगर आपने पिन नंबर एक और पिन नंबर दो के ऊपर आप वोल्ट दे रहे हो लेकिन वोल्ट यहाँ पे जीरो हो रहे हैं, जब भी पिन नंबर एक और दो पे वोल्ट दे रहे हो और वोल्ट यहाँ पे जीरो वोल्ट हो रहे हैं, इट मीन ये आईसी शॉर्ट है इंटरनल तौर पे। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाए तो इसका आउटपुट आप ब्रेकआउट करेंगे सर्किट के साथ से, जो सर्किट साथ ये सर्किट लगा हुआ उसको यहाँ से ब्रेक कर देंगे, यानी काट देंगे सर्किट के साथ इस आईसी को। और उसके बाद भी अगर जीरो वोल्ट है यहाँ पे तो ये आईसी खराब है एक चैनल। सेम इसी तरह दूसरा चैनल चेक होगा, अगर यहाँ पे वोल्ट देने के बाद फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बारह वोल्ट आ रहे हैं लेकिन आउटपुट यहाँ पे जीरो वोल्ट है तो इसको भी सर्किट से ब्रेक करेंगे। उसके बाद पिन नंबर पाँच और पिन नंबर छः के ऊपर तीन पॉइंट तीन वोल्ट चेक करेंगे, अगर फिर भी वोल्ट नहीं आ रहे तो आईसी खराब है। तो बिल्कुल सिंपल सा मेथड है इस आईसी को चेक करने का। तो ये था आज का हमारा टॉपिक एल सी ग्यारह अठारह आईसी, जो कि डुअल चैनल regulator IC है 1.8 और 3.3 वोल्ट के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपके पास भी कोई टॉपिक है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद जी।